Hot and sour soup restaurant style recipe देने जा रही हूँ विद कॉस्ट। साथ ही इस Recipe के सीक्रेट ingredients भी बताऊंगी और ये भी बताऊंगी का commission कैसे निकालना है, किस तरीके से आप कमा सकते हैं महीने के तीस से चालीस हज़ार रुपये।
FoodPanda
चलो जल्दी से Recipe को स्टार्ट करते हैं। अस्सलामुअलैकुम यूट्यूब फैमिली, आप देख रहे हैं Mrs zaidi in the kitchen. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। मज़ेदार सा Hot & Sour Soup बनाने के लिए सबसे पहले मैं भुट्टे बॉईल करने रख दूंगी। आप चाहें तो टीन वाले जो कॉर्न्स होते हैं आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन यहाँ मैं फ्रेश कॉर्न का ही इस्तेमाल करूंगी। दो भुट्टे लिए हैं, उनको बॉईल करने रख दिया है। इसके कॉर्न निकालने के बाद एक को फ्रीज कर दूंगी, बाकी एक का सूप में इस्तेमाल करूंगी, जिसमें से हाफ मैंने ग्राइंड कर लिए हैं और हाफ को साबुत ही रहने दिया है। अब एक कढ़ाई में वन टेबल स्पून ऑयल शामिल करेंगे। ऑयल डालने के बाद इसको कढ़ाई में अच्छी तरह से फैला लेंगे और इसके अंदर शामिल करेंगे हाफ के जी चिकन। यहाँ पर मैं हड्डियों के साथ चिकन का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो बोनलेस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैं ये कहूँगी कि अगर आपको एक ज़बरदस्त सा टेस्ट लाना है यखनी या सूप में तो आप हड्डियों के साथ ही चिकन का इस्तेमाल करें। साथ साथ प्राइस भी आपको बता रही हूँ, लास्ट के अंदर क्या कॉस्ट आएगी, किस तरीके से commission निकालना है सब बताऊंगी। साथ ही मैंने डाल दिया है वन टेबल स्पून लहसुन अदरक कूटा हुआ। इसको अच्छी तरह से भून लेंगे, चिकन की स्मेल को ख़त्म कर देंगे। जो ये पिंक पिंक चिकन हो रही होती है इसको बिल्कुल कलर चेंज करना है, बहुत ज़्यादा गोल्डन नहीं करना। आप चिकन के साथ कोई भी सूप बना रहे हैं उसके अंदर आप इस स्टेप को फॉलो करेंगे तो बहुत ही ज़बरदस्त जायकेदार सूप तैयार होगा ही, बल्कि इसके अंदर चिकन की हीक भी नहीं आएगी। अब इसके अंदर मैं शामिल कर दूंगी तकरीबन दो लीटर पानी। अगर इसकी कॉस्ट निकालनी तो इस हिसाब से मैं आपको किलो का हिसाब बताऊंगी, यहाँ पर आपको अच्छा आसानी से समझ में आ जाएगा। पानी को जोश देने के बाद जो ऊपर से ये झाग आ जाते हैं इसको आपको रिमूव करना है और इसको रिमूव करने के बाद फिर आप इसको ढककर पकाएंगे तकरीबन चालीस से पैंतालीस मिनट। आप इसको कम नहीं पकाएंगे, इसका अच्छे टेस्ट के लिए आपको अच्छी तरह से पकाना होगा। इसका ये झाग रिमूव करने के बाद बिल्कुल फ्लेम स्लो कर देंगे, हल्की आंच पे इसको पकाना है और ढक देंगे अच्छी तरह से इसको। अब हम काट लेंगे कुछ सब्जियां। दो कप बंद गोभी ली है, एक कप हरी प्याज, एक कप गाजर। तमाम सब्जियों को इसी तरह बारीक बारीक काट के ही शामिल करना है। आप चाहें इसको लंबाई में काट लें या क्यूब्स में काट लें, ये आप पे डिपेंड करता है। और साथ ही इसके अंदर हम शिमला मिर्च शामिल करेंगे तकरीबन एक अदद। अब हम इसको काटने के बाद सूप को तकरीबन चालीस मिनट हो चुके हैं, चिकन अच्छी तरह से गल चुकी है और आप देखेंगे इसके ऊपर हल्का हल्का सा ऑयल भी आ चुका होगा। जब आप यखनी भी बनाते हैं या फिर आप सूप बना रहे हैं तो उसके अंदर जो हड्डियों का अर्क निकलता है ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद भी होता है सर्दियों के अंदर।
काफ़ी गर्म होता है और साथ ही बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार होता है। अब तमाम चिकन को हम रिमूव कर लेंगे और साथ ही लहसुन अदरक जो हमने कूटा हुआ डाला था वो हम छन्नी की मदद से उसको भी निकाल लेंगे और इसके चिकन के हम रेशे कर लेंगे। बहुत ही बारीक रेशे नहीं करने, थोड़े मोटे रखने, क्योंकि जब वो मुंह में चंक्स आते हैं तो बहुत ही मज़ेदार लगते हैं। आप चाहे तो बोनलेस चिकन को अलग से फ्राई करके भी इसमें शामिल कर सकते हैं, क्योंकि रेस्टोरेंट के अंदर इस तरह से होता है। हम सबसे पहले यहाँ पर गाजर डालेंगे और बंद गोभी डालेंगे। हरी प्याज और शिमला मिर्च लास्ट में डालेंगे क्योंकि ये बहुत ही जल्दी से पक जाता है। अगर आपने अभी तक अपने रेस्टोरेंट के मेन्यू में सूप शामिल नहीं किया है तो आप इसको बिल्कुल शामिल करें, बहुत ज़्यादा आपको प्रॉफिट होगा। अब इसको हम तकरीबन पाँच मिनट तक पकाएंगे और साथ ही इसके अंदर हम टू टेबल स्पून नमक शामिल कर देंगे और वन टेबल स्पून पिसी हुई काली मिर्चें शामिल कर देंगे। सबके प्राइस साथ लिखे हुए आ रहे हैं, इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं, बहुत ही आसानी से आप इसकी कॉस्ट निकाल सकते हैं। अब इसके अंदर मैं डालूंगी जो कि सीक्रेट इंग्रेडिएंट है, टू टेबल स्पून चिकन पाउडर शामिल कर रही हूँ। अच्छे ब्रांड का, अच्छी क्वालिटी का इसके अंदर चिकन पाउडर शामिल किया है। अब इसको तकरीबन पाँच मिनट तक पकाना है, बिल्कुल स्लो फ्लेम पे पकाना है। तकरीबन चार से पाँच मिनट इसे पकाने के बाद इसके अंदर शामिल कर देंगे हरी प्याज और शिमला मिर्च। ये आप एक बार बनाएंगे आप सबका फेवरेट बन जाएगा, क्योंकि ये मेरा तो बहुत ही ज़्यादा फेवरेट है, बहुत ही ज़्यादा लाजवाब बनता है। अब इसके अंदर हम शामिल करेंगे चिली सॉस तकरीबन थ्री टेबल स्पून और साथ ही इसके अंदर हम सिरका शामिल करेंगे तकरीबन फोर टेबल स्पून। इसके अंदर जो है आप क्वांटिटी को कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने हिसाब से। अगर आप कम नमक मिर्च खाते हैं तो आप कम कर सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से ये बिल्कुल परफेक्ट Recipe है। ऑयस्टर सॉस शामिल किया है टू टेबल स्पून। ये आराम से कहीं से भी मिल जाता है, किसी भी जनरल स्टोर से आराम से आपको ये मिल जाएगा। और इसके अंदर मैं शामिल करूंगी soya sauce four tablespoon. Oyster sauce नहीं है तो इसको आप स्किप करके सोया सॉस को टू टेबल स्पून और बढ़ा दें। अब इसके अंदर लास्ट के अंदर मैं शामिल करूंगी चिली गार्लिक सॉस, किसी भी ब्रांड का आप शामिल कर सकते हैं, फाइव टेबल स्पून। इससे बहुत ही ज़बरदस्त इसका टेस्ट बनेगा। अब ये डालने के बाद अच्छी तरह से इसको मैं मिक्स कर लूँगी। अब इसके अंदर मैं शामिल करूँगी कॉर्न, जिसको मैंने ग्राइंड करके रख लिया था। एक बुट्टे में से आधे को मैंने ग्राइंड किया था और आधे दाने ऐसे साबित ही छोड़ दिए थे, क्योंकि जब वो साबुत मुंह में आते हैं कॉर्न्स तो बहुत ही मज़ेदार लगते हैं और सूप की शक्ल भी बहुत ही अच्छी लगती है। साथ ही मैं साबुत कॉर्न भी इसके अंदर शामिल कर दूंगी। मकई के दाने अच्छी तरह बॉयल हो चुके हैं, इसलिए इसके अंदर ज़्यादा पकाने की हमें ज़रूरत नहीं है। इसको डालने के बाद साथ ही इसके अंदर दो अदद अंडे की सफ़ेदी शामिल करेंगे, जिसे पहले अच्छी तरह से हम फेंट लेंगे। और उसको सूप में डालने के बाद आपको कुछ सेकंड तक चम्मच नहीं चलाना, कुछ देर बाद आपको चम्मच चलाना है, जिसकी वजह से इस तरीके से अंडे के लच्छे बन जाएंगे, जो कि बहुत ही खाने में मज़ेदार भी लगते हैं और सूप की शक्ल बहुत ही अच्छी लगती है। अब लास्ट के अंदर डालेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट, जिसे हम कहते हैं कॉर्नफ्लोर। सेवन टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर लिया है, इसमें थोड़ा सा पानी शामिल करके इसको अच्छी तरह से मैंने घोल लिया है। हम एकदम से नहीं डालेंगे इसके अंदर। एक साथ अगर आप कॉर्नफ्लोर शामिल कर देंगे तो इससे आपको पता नहीं चलेगा कि ये गाढ़ा हो गया, क्योंकि ये थोड़ी देर बाद गाढ़ा होना शुरू होता है। लेकिन सेवन टेबल स्पून इस क्वांटिटी के हिसाब से बिल्कुल परफेक्ट है। यहाँ मैंने सेवन टेबल स्पून शामिल किया है, पूरा ही डाल दिया है। बहुत ही ज़बरदस्त गाढ़ा हो चुका है। कुछ सेकंड बाद गाढ़ा होना शुरू होता है। बहुत ही ज़्यादा थिक नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए। कॉर्नफ्लोर डालने के बाद इसे तकरीबन एक मिनट तक पकाएंगे और इसका कर देंगे फ्लेम ऑफ। इसको आप उबले हुए अंडों के साथ सर्व कर सकते हैं। मज़ेदार सा restaurant style hot and sour soup ready है। ये मैंने घर के हिसाब से बनाया है। इसको अगर आपको सेल करना है तो आप पानी की क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं और अपना प्रॉफिट भी बढ़ा सकते हैं। अब बात कर लेते हैं इसकी कॉस्ट की, किस तरीके से मैंने इसकी कॉस्ट निकाली है। यहाँ पर अगर हम बात कर लें इस सूप की तो तकरीबन सात सौ चौबीस रुपये टोटल बनते हैं, जो मैंने प्राइस आपको यहाँ मेंशन किए हैं। इसके वज़न की बात कर लें तो तकरीबन दो हज़ार ग्राम यानी दो किलो बनता है। सिंगल सर्विंग देंगे हम 200 ग्राम और सिंगल सर्विंग के प्राइस होंगे ढाई सौ रुपये। टोटल पच्चीस सौ रुपये के अंदर से हम निकालेंगे तीस परसेंट FoodPanda का commission, यानी पच्चीस सौ में से हमें तीस परसेंट FoodPanda Commission निकालना है। किस तरह से निकालना है, पच्चीस सौ को मल्टीप्लाई करेंगे तीस से, जो आंसर आएगा उसको हंड्रेड से डिवाइड कर देंगे, यानी पच्चीस सौ में से साढ़े सात सौ रुपये FoodPanda का commission निकाल देंगे तो यहाँ पर बचेंगे एक हज़ार सात सौ पचास रुपये। एक हज़ार सात सौ पचास रुपये में से टोटल जो हमारी कॉस्ट आई थी यानी सात सौ छब्बीस रुपये, उसको हम कर देंगे माइनस। जब हम इसको माइनस करेंगे तो हमारे पास टोटल आएंगे एक हज़ार छब्बीस रुपये, यानी आपने महीने के कमा लिए तीस हज़ार सात सौ अस्सी रुपये। इसी तरीके से आप क्वांटिटी बढ़ा देंगे तो चालीस से पचास हज़ार रुपये भी आप कमा सकते हैं सिर्फ इस सूप से। बहुत ही कम कॉस्ट आती है लेकिन प्रॉफिट आपको मिलेगा ज़्यादा। इससे पहले वीडियो आप चेक कर सकते हैं जिसमें मिक्स वेजिटेबल की मैंने आपको कॉस्ट और प्रॉफिट बताया है। उम्मीद करती हूँ वीडियो पसंद आई होगी। लाइक शेयर कमेंट करना नहीं भूलिएगा। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इंशाल्लाह आपसे मिलती हूँ इसी प्लेटफॉर्म पर, इसी चैनल पर, लेकिन एक नई और मज़ेदार सी वीडियो के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।